हेलो दोस्तों, तो आज Vishal agri point channel पे आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Genetics. इसके अंदर मैं आपका Genetics पोर्शन कवर करूंगा पूरा कंप्लीट, जितना भी Genetics है उसमें Genetics का मैं पोर्शन आपको बता देता हूँ कौन कौन सा पोर्शन है। यहाँ पे देखोगे आप आई, आई का जितना भी पॉइंट है ना, पूरा जितना भी सिलेबस है ना आई के अंदर, वो हम कवर करेंगे। सेल से स्टार्ट है वहाँ, तो उसको हम अच्छे से कंप्लीट करेंगे। जिसके बाद में जे, अच्छे से देखना, जे इस पोर्शन में भी जितना भी आपका हिस्ट्री ऑफ Plant Breeding से स्टार्ट है और इसके बाद जितना भी सिलेबस है जे वाले पोर्शन में, वो हम अच्छे से कवर कर लेंगे। इसके बाद हम अपना आता है M, principle of plant physiology, translocation, food का ट्रांसलोकेशन वगैरह, ये वाला पूरा टॉपिक अपन अच्छे से कवर कर लेंगे। तो तीन पोर्शन है अपने Genetics के, इसको बेहतरीन तरीके से हम अच्छे से इसको कवर कर लेंगे। ठीक, तो अपन स्टार्ट करते हैं सेशन, और फालतू की बात नहीं होगी इसमें, डायरेक्ट टू द पॉइंट मैं आपको बताता चलूंगा जो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, आया समझ में। इसके अलावा कोई फालतू की मतलब ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, एकदम सुपरफिशियल तरीके से, एकदम शानदार तरीके से, ताकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन को आपको क्लिक हो, ये मेरा टारगेट रहेगा। ठीक है, तो आप बिना स्किप किए आप लेक्चर सीरीज के साथ बने रहें। आज हमारा टू डेज फर्स्ट लेक्चर है और इसको हम जल्दी से जल्दी टेन डेज के अंदर ही अच्छे से अच्छे ब्रांडेड तरीके से इसको कंप्लीट कर लेंगे, ताकि इसको जितना जल्दी होगा मैं जितना जल्दी आपको लेक्चर प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो आप ये नहीं कि टाइमिंग डिसाइड, मैं कभी भी आपको लेक्चर दे दूंगा, एक, एक दिन में एक भी दे दूंगा, दो भी दे दूंगा, तो आप बस बने रहें इसको, ताकि जितना जल्दी आपका कोर्स हो सकेगा तो आप एग्जाम में बेटर से बेटर परफॉर्म कर पाओगे। ठीक, तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं, कंटिन्यू। ये, ये मैंने आपके लिए नोट्स प्रिपेयर कर लिए टू द पॉइंट, आप Telegram ग्रुप में भी देख लेना, ठीक है, ताकि मैं टाइम बच जाए अपना और स्टार्ट स्टार्ट जल्दी जल्दी करते रहें कंप्लीट। ठीक है, तो सेल, सेल एक तरह से क्या है, बेसिक यूनिट बोल सकते हैं अपन। क्वेश्चन यही आएगा पहला, basic unit of living organism क्या है, लिविंग ऑर्गेनिज्म कौन सा, सेल। ठीक, मैं जल्दी जल्दी लिखूंगा, आपको एक्सप्लेन करता चलूंगा, नोट्स आप Telegram ग्रुप में देख लेना। ठीक है, जिसके बाद में सेल की जो डिस्कवरी किसने की थी, ये आप देखेंगे रॉबर्ट हुक ने, किसमें, 1665 में। ठीक, एक तरह से हम एक तरह से सेल क्या, सेल क्या बोल सकते हैं, स्ट्रक्चर और functional, functional unit of living organisms. आया समझे क्या, स्ट्रक्चर और functional unit of living organism, functional unit of living organisms. बात समझे भाई, सेल का ये क्या बनाता है, स्ट्रक्चर बनाता है, और ये क्या करता है, फंक्शन में कंट्रोल करता है। अपने अलग अलग ऑर्गेनल्स होते हैं तो किस तरीके से एक तरह से अलग अलग ऑर्गेनल अपने अपने फंक्शन क्रिएट करते हैं। तो यहाँ तक मुझे लगता है अच्छे समझ में आ गया होगा। जैसे आप देखोगे स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट का मतलब सेल से क्या बनता है, टिश्यू, टिश्यू से क्या बनता है, ऑर्गन, ऑर्गन से क्या बनता है हमारा ऑर्गन सिस्टम। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। तो जिसके बाद हमारा जो इसमें दे रखा है कि smallest unit, smallest unit of living organism बोल सकते हैं इसको, living organism, क्योंकि छोटी से छोटी इकाई है हमारी ये, क्योंकि सेल के बाद में आता है हमारा टिश्यू, टिश्यू से आता है ऑर्गन, ऑर्गन के बाद में ऑर्गन सिस्टम आता है। तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, smallest unit of living organisms. यहाँ तक क्लियर हो गया। और एक पॉइंट और याद रखना आपको सेल से, all cell arises from pre existing cell, arises from pre existing cell. अब प्री एग्जिस्टिंग सेल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारी सेल बनी ना, जो नई सेल आती है वो हमारी जो पुरानी सेल से ही डेवलप होती है। इसका मतलब पहले कोई सेल एग्जिस्ट करी होगी, इसके बाद ही हमारी कोई नई सेल आई होगी। तो कहने का मतलब ये जो टू द पॉइंट क्वेश्चन है, तो यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। एक तो ये ध्यान रखना 1665, और इसमें याद रखना आपको structural and functional unit of living organisms. तो ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना। ये बाकी के आ सकते हैं तो आप थोड़ा थोड़ा इसको देख लेना, ठीक है। तो इसके बाद में सेल के बाद में हमारा जो टॉपिक आता है, सेल के बाद हम याद करेंगे कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेल देखते हैं थोड़ा सा, ठीक। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेल के अंदर देखेंगे कि क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इसके, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेल, ठीक है। अब भाई कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेल के अंदर, इसके अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पे होता है एक प्रोटोप्लाज्म। अब प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, जिसमें हमारे सेल ऑर्गेनल डूबे रहते हैं। इस तरीके से ये सेल है मान लिया, इसके अंदर क्या होता है, ये, ये फ्लूइड सा प्रेजेंट है, ये एक तरह से हमारे क्या हुआ प्रोटोप्लाज्म। इसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होंगे, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, प्लास्टिड जितने भी, तो वो सब इसके अंदर पड़े होंगे। आया समझ में? तो ये फ्लूइड वाला जो पोर्शन है ये हमारे क्या कहलाएगा, प्रोटोप्लास्ट कहलाएगा। जिसके बाद में आप देखेंगे इसके अंदर दे रखा है कि इसके अंदर ऑर्गेनली प्रेजेंट होंगे। ऑर्गेनली मतलब कि कहने का मतलब माइटोकॉन्ड्रिया जितने भी ये मैंने बताया आपको क्लोरोप्लास्ट वगैरह, ये ऑर्गेनली है। ये एक तरह से क्या होंगे, ये स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट को ये सबका कंट्रोल करते रहेंगे। बात समझ में? तो इससे ज़्यादा कोई क्वेश्चन नहीं पता, बस इतना याद रखना कि इसके अंदर क्या होता है, हमारा प्रोटोप्लाज्म होता है, जिसके अंदर ऑर्गेनल होता है जो structure for cell function, cell के लिए सेल के फंक्शन को क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं। यहां तक कंसेप्ट क्लियर हो गया। इसके बाद हमारा हम देखेंगे सेकंड टॉपिक भी क्लियर हो गया। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेल में आपको क्या, क्या याद रखना है, ओनली प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म में क्या होता है, ऑर्गेनल होते हैं। ऑर्गेनल क्या करते हैं, अपने अपने स्पेसिफिक फंक्शन करते हैं, ठीक है। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है प्रोकैरियोटिक सेल। क्या आता है, प्रोकैरियोटिक सेल। अब इससे क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा मैं बता देता हूं आपको। प्रोकैरियोटिक सेल एक साइड में लिख देता हूं मैं छोटे सा, यूकैरियोटिक सेल, यूकैरियोटिक सेल। अब भाई प्रोकैरियोटिक सेल में आपसे क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हम इसको सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो पूछा जाएगा आपसे प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में कि first cell type primitive of earth, मतलब कि एक तरह से जो अर्थ पे सबसे पहला जो सेल का टाइप आया था वो हमारा प्रोकैरियोटिक सेल आया था। आया समझ में? First cell type primitive of earth के हमारे ऊपर कौन सा सबसे पहला सेल कौन सा आता है, प्रोकैरियोटिक। पहला क्वेश्चन ये पूछेगा आपसे। जो दूसरा क्वेश्चन ये पूछेगा कि इसके अंदर ध्यान रखना no membrane bound organelle, no membrane bound organelle, बात समझे? इसका मतलब ये होता है कि नो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल का मतलब ये होता है कि कोई मेम्ब्रेन नहीं होगी, जैसे बाहर ये इस तरीके से कोई मेमोरी नहीं होगी, खुले पड़े रहेंगे एक तरह से। और इसके अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। क्या होता है, न्यूक्लियस एब्सेंट होता है इसके अंदर। तो यहाँ पे क्या होगा, एब्सेंट न्यूक्लियस। क्लियर हो गया यहाँ तक, मुझे लगता है अच्छे से एकदम क्लियर हो गया होगा। जिसके बाद यहाँ पे न्यूक्लियस की जगह क्या प्रेजेंट होगा, न्यूक्लियोइड। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि प्रोकैरियोटिक सेल का एक तरह से हम बोल सकते हैं कि डीएनए को कंसंट्रेट, डीएनए यहाँ पे स्टोर होता है प्रोकैरियोटिक सेल का, किसमें, न्यूक्लियोइड के अंदर। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कंसंट्रेशन ऑफ डीएनए किसमें स्टोर होता है, न्यूक्लियोइड के अंदर। आपको ऐसे कैसे याद रखना है, ये जो एग्जाम में डायरेक्ट पॉइंट आते हैं, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ तक मुझे लगता है क्लियर होगा। इसके बाद में आपका जो पॉइंट आता है कि ये कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर। कैसे होता है, यूनिसेलुलर होते हैं यहाँ पे, ठीक। अब जैसे इसका हम यूकैरियोट्स के अंदर देखेंगे तो हम यूकैरियोट्स में पाएंगे आप भाई फर्स्ट सेल तो हमारा प्रिमिटिव ऑफ अर्थ पे कौन सा हो गया, प्रोकैरियोट हो गया। जबकि no membrane bound organelle, no membrane bound यहाँ पे कैसे होते हैं, मेम्ब्रेन बाउंड, क्योंकि मेम्ब्रेन बाउंड होंगे तो यहाँ पे इसका मतलब मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी बाहर की साइड, इसके अंदर जरूर न्यूक्लियस होगा। यहाँ पे न्यूक्लियोइड की जगह क्या होगा, न्यूक्लियस होगा। बात समझे, इसमें क्या होगा, न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा। और आपको याद क्या रखना है, ये यूनिसेलुलर तो ये कौन सा होगा आपको, मल्टी सेलुलर। आया समझे, ये कैसा होगा, मल्टी सेलुलर होगा। और जिसके बाद में आप याद रख लोगे एक पॉइंट और बस छोटा कि न्यूक्लियोलस क्या होता है यहाँ पे, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस यहाँ पे क्या होगा, एब्सेंट होगा, जबकि यहाँ पे न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होगा। क्लियर। इसके बाद जो लास्ट पॉइंट आता है कि प्रोकैरियोट में रखते किस किस को है, हम एक तरह से साइनोबैक्टीरिया होते हैं, जिसके बाद आर्की बैक्टीरिया हो गए, जिसके बाद blue green algae, blue green, blue green algae हो गए हमारे, तो साइनोबैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी बीजीए और आर्की बैक्टीरिया, ये सब इसके अंदर रखे जाते हैं। जबकि यूकैरियोटिक सेल में हमारे रखे जाते हैं, जैसे प्लांट हो गया, फंजाई होगी, और यहाँ पे कौन हो गया हमारा एल्गी। तो ये सभी क्या आते हैं, एक तरह से यूकैरियोटिक सेल में आते हैं। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा ये जाएगा कि प्रोकैरियोटिक सेल में फर्स्ट सेल टाइप कौन सा होता है प्रिमिटिव अर्थ पे, वो कौन सा सबसे पहला जो सेल आया था प्रोकैरियोटिक सेल आया था, उसके अंदर कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, ध्यान रखना। इसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, और जिसके बाद में इसकी, इसमें क्या होता है, ये यूनिसेलुलर होता है, और इसमें एक तरह से न्यूक्लियस के साथ साथ न्यूक्लियोलस भी एब्सेंट होता है।
क्लियर हो गया। और साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी इसके एग्जाम्पल है, जबकि यहाँ पे मेम्ब्रेन बाउंड हो गया न्यूक्लियस, ये मल्टीसेलुलर, और यहाँ पे क्या होता है न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है, प्लांट और फंजाई एल्गी इसके एग्जाम्पल है। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल से। मुझे लगता है एक तरह से बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गया। आपको इसको, इसको स्टार मार्क कर लेना कि आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि जो प्रोकैरियोटिक सेल का डीएनए किसमें कंसंट्रेटेड होता है, वो होता है न्यूक्लियोइड के अंदर। न्यूक्लियोइडिक रीजन के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल का डीएनए प्रेजेंट होता है, जबकि यहाँ पे तो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट हो जाता है। बात समझे? तो यहाँ तक मुझे लगता है बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। ठीक, इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है, अब भाई हमने यूकैरियोटिक बात कर लिया, ठीक है, यूकैरियोटिक सेल की हमने बात ही कर ली अच्छे से। इसके बाद हम लेते हैं, एक मिनट मैं कैमरा चेक कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखो यूकैरियोटिक सेल के बाद में हम देखते हैं कि हम यूकैरियोट में ये समझ लो कि प्लांट और एनिमल को हम डिस्कस कर रहे हैं। किसको? प्लांट और एनिमल को हम डिस्कस कर रहे हैं। अब प्लांट सेल और एनिमल सेल की हम क्या फीचर याद रख सकते हैं, क्या फालतू के दिमाग नहीं लगाते हुए आपको ये याद रखना है कि एनिमल में क्या होता है, सेल वॉल एब्सेंट होती है। एक पॉइंट ये याद रखना, जबकि यहाँ पे प्रेजेंट होगी। बात समझे, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है सबसे पहले, एंड सेल वॉल एब्सेंट होगी, जिसके बाद में यह याद रखना है कि प्लांट के अंदर, अंदर क्या होता है, लार्ज वैक्यूल प्रेजेंट होता है, लार्ज वैक्यूल्स प्रेजेंट होगा। जो तीसरा पॉइंट हमें याद रखना है कि प्लांट सेल यदि एनिमल है तो प्लांट ग्रीन होगा तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, क्लोरोप्लास्ट, जरूर डेफिनेटली यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट होगा, जबकि यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि इसके अंदर क्या होगा, हमारा एब्सेंट होगा। लार्ज वैक्यूल यहाँ पे स्मॉल बोल सकते हैं या एब्सेंट बोल सकते हैं कि स्मॉल वैक्यूल, या हम बोल सकते हैं इसको एब्सेंट बोल सकते हैं। यहाँ तक मुझे लगता है एकदम बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गया होगा। इसके बाद जो प्लांट के बाद में हम इसमें देखते हैं कि इसमें फ्लैजिला की बात करते हैं, किसकी, फ्लैजिला। अब भाई यहाँ पे फ्लैजिला वैसे तो एब्सेंट होता है, ओनली किसमें प्रेजेंट होता है, only flagella, only in gamete. किसमें प्रेजेंट होता है, गैमीट, गैमीट में प्रेजेंट होता है फ्लैजिला। गैमीट मतलब कि जो स्पर्म एग वगैरह बनते हैं वो उनकी बात कर रहे हैं, गैमीट जो मतलब सेक्स ऑर्गन वगैरह के, तो गैमीट के अंदर ही एक तरह से हमारे क्या बनता है, फ्लैजिला प्रेजेंट होता है। किसके अंदर, प्लांट सेल की बात कर रहा हूं मैं। जबकि एनिमल सेल के अंदर तो क्या होता है, फ्लैजिला एक तरह से हमारा प्रेजेंट होता है। यहां तक मुझे लगता है एकदम बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गया होगा इस तरीके से। तो इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे ज्यादा से ज्यादा, एक तो सेल वॉल एब्सेंट होती है नंबर वन, बिल्कुल ही एकदम ध्यान रखना बिल्कुल। और दूसरा चीज ये पूछा जा सकता है कि लार्ज वैक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर, जबकि इसके अंदर क्या होता है, एब्सेंट ही होते हैं एक तरह से। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ये मैंने आपको एक रिमेनिंग थोड़ा सा बता दिया कि ताकि आप याद रख सकें, ठीक। एक बार देख लो इसको अच्छे से। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है हमारा अब ज़्यादा नहीं समझा पाऊंगा कि वो फास्ट ट्रैक कोर्स है, ठीक है। अब इसके बाद हम जो टॉपिक लेते हैं वो हमारा होता है क्या नाम है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात कर लेते हैं। सबसे पहला टॉपिक कौन सा होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की हम बात करते हैं तो इसको देखना कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से आपने स्टडी की थी, जो भी स्टडी की थी इसमें क्या होता है 1915, आया समझे। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप द्वारा यहाँ पे स्टडी की थी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर, जिसके अंदर आरबीसी के बारे में, आरबीसी की मेम्ब्रेन की स्टडी की जाती है इसके अंदर, ठीक है। तो आरबीसी की मेम्ब्रेन को आप ध्यान रख सकते हो। इसमें जो मेन पॉइंट पूछा जाता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक तरह से सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, सेलेक्टिवली परमिएबल, ये आपका मेन एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट है। और जबकि ये कैसी होती है, लिविंग होती है, लिविंग होती है। यहाँ तक ये, ये सब कंसेप्ट क्लियर हो गया। जिसके बाद इसके अंदर होते हैं कि फॉस्फोलिपिड और ये प्रोटीन की बनी होती है, फॉस्फोलिपिड प्लस किसकी बनी होती है, प्रोटीन की बनी होती है। आया समझ में? ये मुझे लगता है गर्दा तरीके समझ में आ गया होगा। अब हम बोल सकते हैं कि यदि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ कोई अदर मेम्ब्रेन हो जाए, अदर मेम्ब्रेन इसके साथ क्या हो जाए, अटैच हो जाए, अदर मेम्ब्रेन इसके साथ अटैच हो जाए, तो ये हमारी दोनों मिलके क्या बनाती है, हम बोल सकते हैं बायोमेम्ब्रेन। बात समझे? यहाँ तक मुझे लगता है अच्छे से एकदम क्लियर हो गया होगा। आया समझ? इसके अंदर जो हम जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जब, जब स्टडी कर रहे हैं तो इसके अंदर आपको एक याद रखना है कि सिंगर, सिंगलर और निकोलसन ने एक फ्लूइड, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था, आपको ध्यान रखना है। तो याद रखना कि सिंगर और निकलसन ने इसके अंदर क्या होता था, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था। कौन, किसने दिया था, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, सिंगर एंड निकलसन ने। ये आपको एक, एकदम ध्यान रखना कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, सिंगर निकलसन ने फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था। तो ये इसके अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, सेलेक्टिवली परमेबल इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका फॉस्फोलिपिड प्लस प्रोटीन इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जबकि यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, सिंगर एंड निकलसन ने दिया था, ठीक है। तो यहाँ तक मुझे लगता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे माइक्रोस्कोप कौन से लेता, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दिया था। यहाँ तक ये कंप्लीट एकदम बेहतरीन तरीके से। अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाद में जो हमारा टॉपिक आता है वो हमारा आता है क्या आता है, cell wall. Cell wall, cell wall में क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें, इसमें बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखो सेल वॉल क्या होती है हमारी, सेल वॉल कैसी होती है, जबकि यहाँ पे सेल वॉल कैसी होती है, नॉन लिविंग फीचर है, अब भाई नॉन लिविंग है, ठीक है, तो नॉन लिविंग होगी तो ये कठोर होगी, एक तरह से हम बोल सकते हैं। तो ये कैसा होगा, रिजिड हो गया। अब ये कठोर होगी तो ये क्या करेगी, एक तरह से सेल को सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। क्या करेगी, सेल को सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। और जबकि सेल वॉल की, अब सेल वॉल ठीक है भाई सपोर्ट प्रोवाइड कर दिया, अब सेल वॉल के अंदर बनी कैसे होती है, सेल वॉल के मतलब कैसे क्या बना है इसका, तो सेल वॉल के अंदर क्या क्या कंटेंट होता है अपन देखते हैं। इसके अंदर ध्यान रखेंगे आप, सबसे पहला जो मिडिल लेमिला बनता है, मिडिल लेमिला, इसके बाद मैं बोलूंगा इसके प्राइमरी सेल वॉल होती है, इसके अंदर बात करेंगे हम सेकेंडरी सेल वॉल होती है। ये तीनों मैंने बोल दिया, ठीक है। अब मिडिल लेमिला के बारे में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसका बना होता है, कैल्शियम पेक्टेट का बना होता है। यहाँ पे आप लिखोगे कि एक तरह से कैल्शियम और कैल्शियम और मैग्नीशियम के सोल्ट होते हैं अपने, कौन से होते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम के हमारे क्या होते हैं यहाँ पे सोल्ट होते हैं, और पेक्टिन प्रेजेंट होता है यहाँ पे। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। जिसके बाद वन डिग्री सेल वॉल, यहाँ पे सेलुलोज और हेमी सेलुलोज प्रेजेंट होता है। हमारा कितना होता है, सेलुलोज और hemi cellulose, cellulose plus hemi cellulose. जो सेलुलोज हमारा होता है कितना होता है, वो थर्टी परसेंट होता है, जबकि यहाँ पे फिफ्टी थ्री परसेंट होता है हमारा हेमी सेलुलोज। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अब आपसे मैं यदि ये पूछ लूँ कि सेकेंडरी सेल वॉल मतलब कि किसके बीच की स्ट्रक्चर है, तो आप तुरंत बोलोगे कि एक तरह से मतलब ये ऐसा होता है, मिडिल लेमिला बन गया, इसके बाद में प्राइमरी सेल वॉल हो गया, जिसके बाद सेकेंडरी हो गया, और बाहर होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो मैं आपसे पूछूंगा कि भाई सेकेंडरी सेल वॉल किस किस के बीच में आती है, तो आप बोलोगे प्राइमरी सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच का कौन होता है, सेकेंडरी सेल वॉल होता है। तो आप यहाँ पे क्वेश्चन आप पूछा जाता है कि ये किसके बीच में आ गई, ये plasma membrane plus between between plasma membrane और and one degree cell wall के बीच में, ठीक। तो ये आपको एक तरह से आपको ध्यान रखना है। जबकि जो सेकेंडरी सेल वॉल बनी किसकी होती है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। इसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि ये लिग्निन, लिग्निन कंटेंट होता है और यहाँ पे होता है सुबेरिन प्रेजेंट होता है, सुबेरिन और क्यूटिन की बनी होती है, बात समझे। तो इतना सा पोर्शन आपको याद रखना है इसके अंदर। मेन जो क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे पूछा जाता है कि इसके अंदर कंटेंट मिडिल लेमिला किसका बना होता है, कैल्शियम मैग्नीशियम सोल्ट या ये कैल्शियम मैग्नीशियम सोल्ट या कैल्शियम पेक्टेट का बोल सकते हैं। तो यहाँ तक मुझे लगता है क्लियर हो गया होगा। वन डिग्री सेल वॉल के अंदर सेल वॉल कितना होता है। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है भाई, सेल वॉल हमारा कंप्लीट हो गया अच्छे से। इसके बाद हम पढ़ते हैं कौन सा टॉपिक, प्लाज्मोडेस्मेटा। इससे भी क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है, ये बहुत बार एग्जामों में पूछा हुआ है, प्लाज्मोडेस्मेटा। अब भाई प्लाज्मोडेस्मेटा होता क्या है? प्लाज्मोडेस्मेटा एक तरह से आप देखेंगे साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड होते हैं। कहने का मतलब ये एक तरह से इस सेल को इस सेल से क्या करता है, कनेक्ट करने का काम करता है। तो हम बोल सकते हैं plasmodesmata is the connection between the two cell बोल सकते हैं। और ये एक तरह से किसका बना होता है, एक तरह से हम इसको जब भी क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि ये क्या होता है, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड होता है।
यहां तक क्लियर हो गया होगा एक तरह से, बिल्कुल ठीक है। ये एक तरह से सेल से सेल को कनेक्ट करता है, आपको बस इसके बारे में यही याद रखना है प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्शन के बारे में। जिसके बाद हमारा जो क्वेश्चन आता है साइटोप्लाज्म, हमने प्रोटोप्लाज्म भी देखा था। अब यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक आता है कि साइटोप्लाज्म। अब भाई साइटोप्लाज्म क्या होता है? साइटोप्लाज्म कहने का मतलब इसके अंदर क्या प्रेजेंट नहीं होगा, मतलब कि जो सेल के अंदर मैंने आपको ये बताया इस तरीके से, ये इसमें क्या है, एक तरह से हमारा न्यूक्लियस एब्सेंट होगा। कौन सा न्यूक्लियस वाला पार्ट क्या होगा, एब्सेंट होगा। भाई जितना भी नहीं एब्सेंट मतलब यूं नहीं बोल सकते, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि अदर देन न्यूक्लियस, वही बात हुई है एक तरह से। भाई न्यूक्लियस एब्सेंट ही तो है, एक तरह से न्यूक्लियस के अलावा बाकी जितना भी पोर्शन है वो हमारा कौन सा हो गया, साइटोप्लाज्म हो गया। यदि मैं इसमें बोल दूं कि यहाँ पे ऑर्गेनल ही एब्सेंट कर दूं, जितने भी ऑर्गेनल एब्सेंट कर दूं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, हाइलोप्लाज्म हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, हाइलोप्लाज्म, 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 ठीक है। तो ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाएगा कि साइटोप्लाज्म में क्या होता है कि अदर देन न्यूक्लियस पोर्शन को क्या बोलते हैं, हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं। जबकि साइटोप्लाज्म के अंदर यदि ऑर्गेनल एब्सेंट कर दूं तो मेरा कौन सा हो जाएगा, हाइलोप्लाज्म। अब आपको यूं लग रहा होगा ना, देखो हाइलोप्लाज्म क्या हो गया, ऑर्गेनल भी एब्सेंट हो गया, न्यूक्लियस भी एब्सेंट हो गया, क्योंकि साइटोप्लाज्म के अंदर क्या है, न्यूक्लियस एब्सेंट हो गया। तो क्वेश्चन घुमा सकता है आपको कि न्यूक्लियस भी एब्सेंट है, ऑर्गेनल एब्सेंट है, तो वो कौन सा होगा, हाइलोप्लाज्म हो गया। और यदि क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लेगा कि साइटोप्लाज्म में ऑर्गेनल एब्सेंट होता है तो क्या हो गया हमारा, हाइलोप्लाज्म हो गया। यहां तक क्लियर हो गया होगा। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है साइटोप्लाज्म के बाद में हमारा जो टॉपिक आता है, ये एक तरह से इसको एक पॉइंट और लिख सकते हैं कि एक्स्ट्रा न्यूक्लियर प्रोटोप्लाज्म बोल सकते हैं। एक्स्ट्रा न्यूक्लियर प्रोटोप्लाज्म क्या बोल सकते हैं, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर प्रोटोप्लाज्म। आया समझ में? मतलब कि प्रोटोप्लाज्म का देख, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर प्रोटोप्लाज्म हमने पहले पढ़ लिया था, इसके बाद में क्या होता है, साइटोप्लाज्म को बोल किस नाम से जाना जाता है, एक्स्ट्रा न्यूक्लियर प्रोटोप्लाज्म के नाम से जाना जाता है। इसके बाद हमारा जो टॉपिक आता है साइटो, इसको हम मिटा देते हैं भाई, प्लाज्मोडेस्मेटा हो गया हमारा, साइटोप्लाज्म हो गया। इसमें जो टॉपिक, अगला टॉपिक हमारा दे रखा है इन्होंने, इन्होंने दे रखा है न्यूक्लियस। कौन सा टॉपिक दे रखा है, न्यूक्लियस। अब न्यूक्लियस में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं जबरदस्त तरीके से न्यूक्लियस वाले पोर्शन से मैं आपको बताऊंगा। इसके अंदर क्या होता है कि इन यूकैरियोट्स, ये क्या होता है, यूकैरियोट्स में प्रेजेंट होता है, जबकि प्रोकैरियोट्स में क्या होता है, एब्सेंट होता है। यूकैरियोट्स के अंदर क्या होता है, प्रेजेंट होता है। और इसकी जो डिस्कवरी की थी किसने की थी, रॉबर्ट ब्राउन ने। रॉबर्ट ब्राउन ने इसकी जो डेट, इसके बाद में डेट नहीं है इसकी, यहाँ पे देखो कि न्यूक्लियस एक तरह से हमारे क्या, क्या बोल सकते हैं हम, एक तरह से राउंड और ओवल शेप्ड का बोल सकते हैं। जो मतलब जो डिस्कवरी की थी रॉबर्ट ब्राउन ने, वो एक तरह से रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। यहाँ से ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है न्यूक्लियस वाले पे, ये क्वेश्चन यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके बाद हम देखेंगे जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है प्लास्टिड आता है। तो प्लास्टिड के बारे में आप क्या कह, क्या कहना है, एक तरह से इसका जो पहला ही क्वेश्चन प्लास्टिड से आपको ये पूछा जाएगा कि क्या पूछा जाएगा कि self replicating, self replicating सेल्फ रिप्लिकेटिंग साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल, क्या बोल सकते हैं? सेल्फ रिप्लिकेटिंग साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनली, मतलब कि ये एक तरह से ऐसा ऑर्गेनल है जो खुद से रिप्लिकेट होता है, किसके अंदर? साइटोप्लाज्म के अंदर। जो साइटोप्लाज्मिक, ये एक तरह से हमारा क्या है, ऑर्गेनल है, जो साइटोप्लाज्म के अंदर सेल्फ रिप्लिकेटिंग फीचर शो करता है, वो कौन सा होता है? प्लास्टिड होता है। और इस प्लास्टिड के साथ साथ हमारा जो हम देखते हैं कि इसके अंदर हम कुछ क्या पढ़ेंगे इसके अंदर, भाई एक तरह से क्या है कि ये कलर देगा, कलर मतलब एक तरह से हम देखते हैं ग्रीन वगैरह, तो फोटोसिंथेसिस काम आएंगे। तो इसके अंदर हम देखेंगे कि क्लोरोप्लास्ट के बारे में कुछ डिस्कस करते हैं। क्लोरोप्लास्ट, अब देखेंगे आप क्लोरोप्लास्ट के ऐसा स्ट्रक्चर देखेंगे जैसे मैंने ये बनाया, ठीक है, ये हमारी आउटर मेम्ब्रेन हो गई, इसके साथ साथ ऐसे इस तरीके से हमारी होती है इनर मेम्ब्रेन। कौन सी होती है? इनर मेम्ब्रेन। यहाँ पे क्या होता है कि इस तरीके से ये इस तरीके से सिक्के टाइप में होते हैं। अब भाई ये सिक्के क्या होते हैं, ये इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है क्लोरोप्लास्ट, तो इसलिए मैं बहुत ही ध्यान से इसको आपको देखना है कि जो ये सिक्के होते हैं हमारे, इन पूरे सिक्कों को क्या बोलते हैं, मतलब कि स्टैक्ड थाइलोकोइड। क्या बोलते हैं? स्टैक्ड मतलब थाई, ये एक को तो क्या बोलेंगे हम, एक सिंगल को तो क्या बोलेंगे हम, थाइलोकोइड्स, थाइलेकोइड्स। अब ये स्टैकिंग हो रहा है, चिपक रहे हैं ना एक तरह से एक के ऊपर एक, तो इस पूरे को क्या बोलते हैं हम, ग्रेनम। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि स्टैक्ड थाइलोकोइड में क्या बोलेंगे, ग्रेनम बोलेंगे, क्योंकि एक तरह से थाइलोकोइड चिपके हुए हैं पूरे, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। तो ये थाइलोकोइड हो गया, थाइलोकोइड ये एक सिंगल वाले बोलते हैं, सिंगुलर को, ठीक है। जिसके बाद हम यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा जाता है, और यहाँ पे जो इस ये मटेरियल सब प्रेजेंट है, फ्री स्पेस बोल सकते हैं इसको, तो ये हमारा क्या होता है, स्ट्रोमा। ये हमारा जो फ्री स्पेस बता रखा है ये क्या होता है, स्ट्रोमा होता है। अब जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट फीचर है इसका, जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे नंबर वन, तो ये पूछा जाएगा कि जो स्टैक्ड थाइलोकोइड वगैरह ये ना, तो ये क्या कहलाएगा, हमारा ग्रेनम कहलाएगा। और यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाइट रिएक्शन कहाँ प्रेजेंट होती है, और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि डार्क रिएक्शन की लोकेशन कहाँ है, डार्क रिएक्शन। तो आप बोलोगे डार्क रिएक्शन कहाँ होगी हमारी, स्ट्रोमा के अंदर, जो ये, ये फ्लूइड से प्रेजेंट है इसके अंदर हमारी होती है डार्क रिएक्शन, डार्क रिएक्शन, ठीक है। और इसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि डार्क रिएक्शन के साथ साथ यहाँ पे एंजाइम भी प्रेजेंट होता है, एंजाइम प्रेजेंट होता है, क्लियर हो गया। तो डार्क रिएक्शन कहाँ होती है हमारी, डार्क रिएक्शन होती है, सॉरी यहाँ पे, हाँ डार्क रिएक्शन होती है स्ट्रोमा के अंदर, डार्क रिएक्शन कहाँ होती है, स्ट्रोमा के अंदर। जबकि लाइट रिएक्शन, लाइट रिएक्शन कहाँ होती है, ग्रेना में, ये इस तरीके से ग्रेना, तो हम लिख सकते हैं इसको ग्रेना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद जो आप देखेंगे कि भाई इसके अलावा कौन-कौन से क्वेश्चन और बनते हैं इसके क्लोरोप्लास्ट के, तो अब देखना है थोड़ा सा इसको, थोड़ा सा छोटा सा टॉपिक है, थोड़ा लंबा है थोड़ा सा, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल जानना पड़ेगा क्योंकि ये जरूरी है।
क्योंकि इससे बेहतरीन क्वेश्चन बनता है, मुझे जहां तक लगता है पूरा हंड्रेड परसेंट इससे बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन बनता है। देखना आप क्लोरोप्लास्ट से एग्जाम देके आएंगे तब बताना मेरे को कि कौन सा क्वेश्चन छूटता है आपका, ठीक नहीं छूटेगा आपका डेफिनेटली, ठीक है। तो इसके अंदर जो हमारा जो टॉपिक आता है हमारा क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट का जो फंक्शन देखेंगे आप, ये क्या होता है, फोटोसिंथेसिस का काम करता है। नंबर वन तो ये तो आप जानते हो, बचपन में ही पढ़ा कि क्लोरोप्लास्ट एक तरह से हमारा क्या करता है फोटोसिंथेसिस में, और जबकि ये स्टोर क्या करता है, एक तरह से ग्लूकोज को स्टोर करता है। क्या करता है, स्टोर ग्लूकोज, मेन चीज इसका ये है। और जबकि नाम से ही पता लग रहा है कि यार ग्रीन होगा तो फोटोसिंथेसिस करेगा, तो ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है, जो क्या किसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा, जो फोटोसिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा। यहां तक कंप्लीट होगा। जिसके बाद हमारा आता है क्रोमोप्लास्ट। ये तो हमने पढ़ लिया क्लोरोप्लास्ट, जिसके बाद हम आता है क्रोमोप्लास्ट, इसी का पोर्शन चल रहा है प्लास्टिड के अंदर ही। क्रोमोप्लास्ट नाम से पता लग रहा है कि क्रोमो, क्रोमो मतलब कलर देगा भाई, क्रोमो मतलब कलर देगा, कलर को रिप्रेजेंट करेगा। जैसे रेड ऑरेंज येलो, कौन से रेड ऑरेंज येलो, यहां तक ये क्लियर हो गया। अब इसमें भाई कलर तो देगा, ठीक है भाई। अब यहाँ पे जो कुछ एग्जाम्पल पूछे जाते हैं आपसे एग्जाम में, एग्जाम्पल जैसे आपसे पूछेगा कि भाई कैरेट के अंदर कौन सा होता है, और कैरेट के साथ साथ आपसे पूछेगा कि मैंगो में कौन सा होता है, मैंगो के साथ साथ आपसे पूछेगा कि टोमेटो में कौन सा होता है क्रोमोप्लास्ट। अब इसका एग्जाम्पल मैं बताता हूँ। कैरेट, कैरेट में आपको याद रखना है कि कौन सा होता है, केरोटीन। कौन सा होता है, केरोटीन। जबकि मैंगो में यहाँ पे होता है जेंथोफिल, और टोमेटो में आपको तो पता है लाइकोपीन। ये तीनों एग्जाम्पल आपसे पूछे जा सकते हैं इसके अंदर कि क्रोमोप्लास्ट के अंदर ये कलर देता है रेड ऑरेंज येलो, जबकि यहाँ पे इसके एग्जाम्पल जरूर ध्यान रखना है कि कैरेट के अंदर केरोटीन, मैंगो के अंदर जेंथोफिल, टोमेटो के अंदर क्या होता है लाइकोपीन। तो क्लोरोप्लास्ट क्लियर हो गया, क्रोमोप्लास्ट ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद हमारा देखते हैं कि ल्यूकोप्लास्ट, कौन सा टॉपिक, ल्यूकोप्लास्ट, जिसके अंदर हमारा कोई पिगमेंट नहीं होता। नंबर वन तो यही है इसका पूरा पॉइंट। इसके बाद हमारा आता है कि ल्यूकोप्लास्ट, इसी के अंदर चल रहा है ल्यूकोप्लास्ट। अब भाई ल्यूकोप्लास्ट के बारे में आपका क्या कहना है? ल्यूकोप्लास्ट के अंदर आप बोलेंगे कि सबसे पहला पॉइंट ये कि इसके अंदर क्या होता है, नो पिगमेंट, नो पिगमेंट। दूसरा पॉइंट होता है कि स्टोर किसको करता है, स्टार्च को। ये एक तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि नो पिगमेंट, ये कलरलेस पिगमेंट शो करता है एक तरह से आपको कौन, ल्यूकोप्लास्ट। ये एक तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसका यही है। जिसके बाद में आपको इसमें एग्जाम्पल याद रखना है क्या, नंबर वन एग्जाम्पल आपको जैसे मैंने उसमें बताया ना, यहाँ पे पोटेटो ट्यूबर प्रेजेंट होता है। जैसे पोटेटो ट्यूबर में क्या करता है, स्टार्च को स्टोर करता है। मेज ग्रेन में क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे ध्यान रखना कि मेज ग्रेन के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, प्रोटीन, और जिसके बाद में कास्टर सीड, कास्टर सीड इसके अंदर प्रेजेंट होता है हमारा ऑयल। क्लियर हो गया। तो इसको एग्जांपल आपको बिल्कुल ध्यान रखना है ऐसे कैसे कि पोटैटो ट्यूबर के अंदर क्या होता है, स्टोर करता है स्टार्च को, मेज ग्रेन किसको करता है प्रोटीन को, और कास्टर सीड को इसको स्टोर करता है अपना ऑयल को स्टोर करता है। और जिसके अंदर आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे एब्सेंट होता है कौन से, लेक राइबोसोम, राइबोसोम एब्सेंट होते हैं, और जिसके बाद में क्या होता है थाइलोकोइड्स एब्सेंट होता है। तो ये दोनों एब्सेंट होते हैं, राइबोसोम्स और थाइलोकोइड्स, जो इंपॉर्टेंट फीचर है, मेन जो क्वेश्चन पूछा जाएगा direct no pigments, main important ये है, बाकी सब तो थोड़ा थोड़ा देख लेना, ठीक है। पोटैटो ट्यूबर ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, तो क्लियर हो गया होगा। जिसके बाद में आप देखेंगे कि भाई ल्यूकोप्लास्ट के अंदर एक छोटा सा कंसेप्ट जो बेहतरीन तरीके से इंपॉर्टेंट होने वाला है कि ल्यूकोप्लास्ट के भी कुछ टाइप होते हैं। जैसे हमने देखा, इसके मैं टाइप लिख रहा हूँ, ठीक है, तीन टाइप होते हैं छोटे छोटे से, बस एक एक पॉइंट याद रखना है। अमाइलोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट हो गया, और aleuroplast, aleuro A L E U R O, aleuroplast, ठीक, एक होता है एलियोप्लास्ट, ठीक। अब इसके एक एक पॉइंट याद रखना है कि अमाइलोप्लास्ट क्या करता है, हमारे स्टार्च को स्टोर करता है, किसको, स्टार्च को स्टोर करता है, जबकि एल्यूरोप्लास्ट एक तरह से एल्यूरो मतलब क्या होता है हमारा प्रोटीन, प्रोटीन को क्या करता है, स्टोर करता है। और ये क्या करता है, एलियोप्लास्ट एक तरह से हमारा क्या करता है, स्टोर ऑयल एंड फैट्स को। बात क्लियर यहां तक? ऐसे कैसे याद रखना यार, ये एग्जाम में जरूर ये पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है, एलिरोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट ये क्या काम करते हैं, तो थोड़ा सा आपको देखना ही पड़ेगा, ठीक है। और आप एक, एक पॉइंट और छोटा सा हो रहेगा क्लोरोप्लास्ट के अंदर, आपको ये याद रखना है कि एक तरह से इसके अंदर मैंने आपको बताया कि क्लोरोप्लास्ट में दो मेम्ब्रेन होते हैं, इनर और आउटर। नंबर वन, उसके अंदर डीएनए कौन सा प्रेजेंट होता है, सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट होता है। तो यहाँ तक एकदम से बेहतरीन क्लियर हो गया होगा। और इसके अंदर आप ये पूछोगे कि राइबोसोम कैसे प्रेजेंट होते हैं, जैसे आपसे मैं बोलता हूँ कि सेवेंटी एस राइबोसोम किसमें प्रेजेंट होते हैं, एक होता है सेवेंटी एस, एक होता है एट्टी एस। भाई सेवेंटी एस किसके अंदर प्रेजेंट होंगे और एट्टी एस राइबोसोम किसके अंदर प्रेजेंट होंगे, तो सेवेंटी एस में आपको बताऊंगा कि ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही प्रेजेंट होता है और हमारा किसके अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी, ठीक। जबकि यहाँ पे एट्टी एस किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, प्लांट के अंदर। एस यहाँ पे क्या है, सेडिवर कांस्टेंट होता है एक तरह से, इसको आप ज़्यादा नहीं रखना, मैं अभी राइबोसोम पढ़ाता हूँ जब आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसके बाद हमारा देखते हैं, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ये याद रखना सेवेंटी एस किसमें होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है, जबकि एट्टी एस वगैरह प्लांट के अंदर प्रेजेंट होते हैं। यहाँ तक मुझे बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गया होगा आपको ये कंसेप्ट आपका क्लियर। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है, इसमें यहाँ पे देख लेना, आप कंफ्यूज मत होना कि क्लोरोप्लास्ट लिख दिया तो यहाँ पे आप यदि इस, इस तरीके से आ जाए प्लास्टिड तो भी ठीक है सेवेंटी एस, ठीक है, गड़बड़ नहीं करना। पूछ लिया कि प्लास्टिड के अंदर कितने होता है, तो आप ये नहीं कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही होते हैं सेवेंटी एस, प्लास्टिड के अंदर भी सेवेंटी एस, ठीक है। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है हम लेते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। अब माइटोकॉन्ड्रिया को आपने बचपन में पढ़ा था कि पावर हाउस ऑफ सेल के नाम से जाना जाता है। इसमें भी बहुत तगड़े तगड़े क्वेश्चन बनते हैं, जो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे वही क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो नंबर वन पहला क्वेश्चन जो बनता है इससे कि power house of cell, power house of cell, power house of cell, power house of cell क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक तरह से एटीपी का, एटीपी का रिच सोर्स बोल देते हैं, ठीक है, रिच सोर्स ऑफ एटीपी एक तरह से, इसके अंदर एक तरह से power house of cell, rich source of ATP है, ठीक है, एक तरह से यहाँ पे प्रेजेंट होता है। जिसके बाद हम बोल सकते हैं इसको कि अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि साइट ऑफ, पहले मैं आपको एक डायग्राम बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्या होता है कि इस तरीके से आउटर मेम्ब्रेन होती है, और जो यहाँ पे इस तरीके से आप देखना भाई माइटोकॉन्ड्रिया डायग्राम तो मैं बता थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ, इस तरीके से, इस तरीके से ये एक तरह से जो आउटर मेम्ब्रेन के साथ साथ यहाँ पे इनर फोल्डिंग, अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है ना, इनर फोल्डिंग ऑफ मेम्ब्रेन, ये हमारी एक तरह से क्या डेवलप कर लेती है, क्रिस्टी, इनको बोलते हैं क्रिस्टी। ये क्वेश्चन पूछा जाता है एक तरह से, क्रिस्टी जो क्या करती है, सरफेस एरिया को बढ़ाती है। ये एक तरह से क्या होती है, इनर फोल्डिंग किसकी, ये क्वेश्चन और पूछा जाता है कि आउटर मेम्ब्रेन की inner membrane, inner folding, <coughs> sorry clear. तो inner folding of membrane, inner folding of membrane, clear हो गया। और एक चीज याद रखना आपसे छोटा सा क्वेश्चन, क्लोरोप्लास्ट एक तरह से हमारे के साथ डबल मेम्ब्रेन, क्योंकि इनर और आउटर मेम्ब्रेन जिसमें बताया था आपको, क्लियर हो गया। और जहां तक यहाँ पे इनर फोल्डिंग और आउटर दो, यहाँ पे भी डबल मेम्ब्रेन होगा, साइट ऑफ, अच्छा इसको बोल सकता हूं मैं double membrane, double membrane present होगी यहाँ पे, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैंने बताया कि cristae, inner folding of membrane, अंदर वाली मेम्ब्रेन की एक तरह से इनर फोल्डिंग है जो क्रिस्टी होती है। क्रिस्टी हमारा क्या करती है, एक तरह से increase surface area, surface area मतलब कि सरफेस एरिया को बढ़ावा देती है। Surface area in the sense अपन कह सकते हैं कि एक तरह से जो मदद करेगा, मतलब डाइजेशन ऑफ फूड में हो गया, रेस्पिरेशन वगैरह, तो इस तरीके से हमारा क्या करता है, क्रिस्टी हमारी सरफेस एरिया को बढ़ावा देती है। ताकि क्लियर हो गया। तो यहाँ तक अपना रोल प्ले क्लियर हो गया। इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि site of Krebs cycle, Krebs cycle और एक तरह से पूछा जाता है कि ईटीएस, कौन सा, क्रेब साइकिल और ईटीएस। अब भाई एक तरह से आप देखेंगे साइट ऑफ क्रेब साइकिल क्या है, तो कौन सा, माइटोकॉन्ड्रिया। अब क्वेश्चन ये बोलेगा कि माइटोकॉन्ड्रिया में भी कौन सा, तो आप बोलोगे कि माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, कौन सा, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर भी क्या प्रेजेंट होता है हमारा क्रेब साइकिल, इसलिए पर्टिकुलर लोकेशन पूछेगा। तो यहाँ पे साइट ऑफ क्रेब साइकिल और ईटीएस किसका होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। और लोकेशन पूछे तो क्रेब साइकिल कौन सा, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट होता है। तो यहां तक क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा।
तो इसके बाद हमारा जो टॉपिक आता है वो हमारा आता है क्या नाम है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हमने देख लिया मेम्ब्रेन हो गया, जिसके बाद मतलब क्रिस्टी हो गया, ये हो गया। इसके अंदर आप देखेंगे कोई का भी एक बार छोटा सा क्वेश्चन बोल देता है कि 200 से 800 माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया एवरेज पर सेल, एक सेल के अंदर कितने होते हैं, 200 से लेके 800 माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं एवरेज पर सेल। तो यहाँ तक मुझे लगता है क्लियर हो गया होगा। अब जैसे मैंने साइटोक्रेब साइकिल बोल दिया, साइटोक्रेब साइकिल का मतलब यहाँ पर भाई कुछ एंजाइम भी प्रेजेंट होंगे। जैसे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे एक ईटीएस बोला ना, अब ईटीएस मतलब electron transport system, electron transport system यहाँ पर कुछ एंजाइम प्रेजेंट होंगे, जैसे एनएडीएच डिहाइड्रोजिनेज, एनएडीएच डिहाइड्रोजिनेज, और जिसके बाद में होता है, जिसके बाद हम बोल सकते हैं कि साइटोक्रोम बी सी वन वगैरह, तो ये सब किसमें प्रेजेंट होता है, साइटोक्रोम बी सी वन वगैरह, ये सब कॉम्प्लेक्स जितने भी हैं वो सब किसके अंदर प्रेजेंट होंगे, हमारे ईटीएस के अंदर होते हैं। तो खत्म ईटीएस हमारा, बस इतना ही याद रखना आपका, आपको mitochondria, mitochondria power of cell important है इसका। दूसरा फीचर ये इंपॉर्टेंट है कि ये क्रेब्स साइकिल की लोकेशन आपको ध्यान रखना है, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। ईटीएस की पूछे तो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन होता है, हो जाती है हमारी, ईटीएस की लोकेशन पूछे तो क्लियर हो गया। जबकि ये डबल मेम्ब्रेन होता है, 200 से 800 माइटोकॉन्ड्रिया एवरेज पर सेल आते हैं, और क्रिस्टी होती है inner folding of the membrane को हम बोलते हैं। क्रिस्टी एक तरह से हमारी इंक्रीज सरफेस एरिया करती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, बिल्कुल ध्यान रखना एकदम, फिर बाद में बोलोगे कि यार मुझे ये क्वेश्चन रॉन्ग हो गया, तो आपका यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है माइटोकॉन्ड्रिया के बाद में, इसके बाद हमारा टॉपिक कौन सा होता है, जिसके बाद होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम जल्दी से खत्म करेंगे। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर आप बात करेंगे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता क्या है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसको आप देखो नोट्स तो मिल ही जाएंगे आपको, तो ठीक है, थोड़ा थोड़ा समझ लेना, ठीक है, मार्केट ठीक से चल नहीं रहा। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक तरह से हम बोल सकते हैं कि network of tubules, network of tubules होता है, वेसिकल्स होता है, इसके अंदर सेक होता है। कहने का मतलब ये है कि आप जिस जब इसका डायग्राम देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, तो आप डायग्राम देखना जिस तरीके इस तरीके से होता है, ये इस तरीके से, इस तरीके से थोड़ा सा डायग्राम देखना। तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, एक रफ सरफेस होता है, एक होता है स्मूथ सरफेस। जैसे ये हमारे रफ सरफेस है, यहाँ पे प्रेजेंट होता है हमारे राइबोसोम्स, और जो ये स्मूथ सरफेस है ना, यहाँ पे कुछ नहीं है ना, तो एक तरह से स्मूथ सरफेस होता है, एक रफ सरफेस होता है, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ आपको कि हमारा जो इसके अंदर की मैंने ये बताया कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, सबसे पहला जो क्वेश्चन इसके अंदर ये पूछा जाएगा कि इसके अंदर क्या होता है कि नेटवर्क मेम्ब्रेन होती है, नेटवर्क मेम्ब्रेन जिसके अंदर क्या होता है हमारे वेसिकल्स, ट्यूबुल्स और सेक्स, सेक, ठीक है। तो वेसिकल्स, ट्यूबुल और सेक ये प्रेजेंट होता है। ये नेटवर्क मेम्ब्रेन क्यों बोल रहा है कि ऐसे बहुत सारे होंगे इस तरीके से, कैसे ये इस तरीके से वेसिकल टाइप, वेसिकल ट्यूबुल वगैरह ये सब हमारे बहुत सारे होंगे। इस तरह का काफी बड़ा डायग्राम होता है, आप देखना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। जो मेन क्वेश्चन आपका, जो मेन क्वेश्चन क्या है कि ये एब्सेंट किसके अंदर होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वो आप बताएंगे कि एक तरह से किसमें प्रेजेंट एब्सेंट होता है। एक तो एक, एक मेम्ब्रेन के अंदर आप बताएंगे, और जिसके बाद में आरबीसी में एब्सेंट होता है, और जिसके बाद में आप बताएंगे कि एम्ब्रियोनिक सेल और प्रोकैरियोटिक सेल में, किसमें अंदर, एम्ब्रियोनिक सेल और प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर एब्सेंट बताएंगे इसको। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे एग्जाम में कि एम्ब्रियोनिक सेल और प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर क्या होता है हमारा एब्सेंट होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के दो टाइप होते हैं, जैसे आप बोलोगे, मैंने आपको बता दिया अभी कि एक तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का बात करते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक तो रफ वाला हो गया, एक हो गया हमारा स्मूथ, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब आप, आप पाएंगे कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक तरह से क्या काम करता है। रफ मतलब कि यहाँ पे राइबोसोम प्रेजेंट होंगे, इसलिए तो बोल रहे हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो इसलिए राइबोसोम प्रेजेंट होंगे, तो इसलिए यहाँ पे इसका फंक्शन क्या हो जाएगा हमारा, प्रोटीन सिंथेसिस का, प्रोटीन सिंथेसिस का। जबकि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो फंक्शन होता है हमारा क्या, किसका, लिपिड सिंथेसिस का। सिंथेसिस किसका करता है, लिपिड सिंथेसिस का। ये क्वेश्चन है पूछा जाता है, बिल्कुल छोड़ के मत जाना, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो एक एब्सेंट हो, एक के अंदर एब्सेंट हो सकता है, कौन, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आरबीसी के अंदर, जिसके बाद एम्ब्रियोनिक सेल, प्रोकैरियोटिक सेल में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फंक्शन क्या होता है, प्रोटीन होता है, जबकि स्मूथ का क्या फंक्शन होता है, लिपिड सिंथेसिस का फंक्शन होता है। ये एकदम बेहतरीन तरीके से क्लियर होगा। एक छोटा सा टॉपिक ले लिया हमने, क्लियर। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, इतना याद रखना आपको, ज्यादा कुछ नहीं। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है राइबोसोम, जिसकी हम बात कर रहे थे। छोटा सा टॉपिक है, छोटा छोटा टॉपिक अब बचे, ज्यादा कुछ नहीं, दो पांच मिनट और रुक जाओ। राइबोसोम्स, राइबोसोम्स, अब भाई राइबोसोम्स के बारे में आप क्या जानते हो? राइबोसोम एक तरह से क्या होता है, साइटो प्रोटीन सिंथेसिस बोल सकते हैं। क्या, site of protein synthesis, site of protein synthesis मतलब कि यहां पर क्या होता है, प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। प्रोटीन सिंथेसिस की एक तरह से हम क्या बोलते हैं, साइट। ये पहला क्वेश्चन है, मतलब कि एक तरह से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब ये क्वेश्चन आता ही है आपसे एग्जाम में, ठीक है, कि राइबोसोम का main function site of protein synthesis. जिंदगी में राइबोसोम पूछे तो ये आपको ऐसे कैसे याद रखना है। जिसके बाद आप बोलेंगे कि बहुत सारे राइबोसोम मिलके, बहुत सारे छोटे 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 बहुत सारे राइबोसोम होते हैं, तो ये क्या बनाते हैं एक तरह से हमारे पॉलीराइबोसोम, भाई छोटे छोटे बहुत सारे एक राइबोसोम होंगे तो वो हमारे क्या बनाएंगे, एक तरह से पॉलीराइबोसोम। जबकि यहाँ पे दो टाइप के राइबोसोम होते हैं, एक तरह से होता है हमारा सेवेंटी एस और एक होता है एट्टी एस राइबोसोम। अब भाई सेवेंटी एस राइबोसोम कहाँ प्रेजेंट होता है, आपको बताना है कि ये एक तरह से क्या बोल सकते हैं, प्लास्टिड, जो हमने अभी क्लोरोप्लास्ट वगैरह पढ़े थे ना, प्लास्टिड एंड किसके अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। जबकि हम एट्टी एस को बोलते हैं बाकी प्लांट के अंदर। यहां तक क्लियर हो गया। तो यही क्वेश्चन आपको याद रखना है। ऐसे मैंने क्या बताया, सेडीबर्ग कांस्टेंट, स्वेजबर्ग, सेडीबर्ग कांस्टेंट, ठीक है। तो यहां तक क्लियर हो गया, इस साइंटिस्ट के नाम के बेस पर रखा गया है सेडीबर्ग कांस्टेंट। तो क्लियर एकदम। राइबोसोम में आपको यही चीज याद रखनी है, क्लस्टर ऑफ राइबोसोम को पॉलीराइबोसोम, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसका तीनों चारों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो जिसके बाद राइबोसोम के बाद में हम बात करते हैं लाइसोसोम्स। अब भाई लाइसोसोम्स के बारे में आपका कहना क्या है? आप बोलोगे कि लाइसोसोम्स जो जिंदगी में हमने क्या पढ़ा था लाइसोसोम्स के बारे में, सुसाइडल बैग के नाम से जाना जाता है, सुसाइडल बैग के नाम से जाना जाता है, आत्मघाती थैली, सुसाइडल बैग के नाम से जाना जाता है किसको, लाइसोसोम्स को। क्योंकि आत्मघाती थैली इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये खुद की सेल को ही एक तरह से डाइजेस्ट कर लेता है, अपनी खुद की इटसेल्फ, मतलब cell itself, digest cell itself, अपनी खुद की सेल को डाइजेस्ट कर लेता है। क्लियर हो गया। इसलिए इसको किस नाम से जाना जाता है, आत्मघाती थैली के नाम से जाना जाता है। क्लियर हो गया। जिसके बाद में इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, बहुत सारे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। हाइड्रोलाइटिक एंजाइम मतलब कि जो लाइटिंग मतलब कि ब्रेक करता है, जैसे वाटर, वाटर मतलब हाइड्रोलेज हो गया, आया समझ। इस तरीके से यहाँ पे काफी सारे एंजाइम प्रेजेंट होते हैं जो डाइजेस्टिव काम करते हैं एक तरह से, लाइटिंग मतलब ब्रेक करने का काम करते हैं। आज जैसे अपन देखेंगे अमाइलेज वगैरह, ये बहुत सारे एंजाइम पढ़ते हैं ना अपन जितने भी, तो जितने भी एज वगैरह लगते हैं ना पीछे ए एस ई वगैरह, तो ये सब एक तरह से ज़्यादातर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम मतलब एक तरह से ब्रेक करते हैं। क्लियर होगा। तो आप थोड़ा सा, आपको यदि क्वेश्चन पूछ ले कि कौन सा लाइसोसोम में प्रेजेंट होता है, ए एस ई लगा हुआ ना, जैसे हाइड्रोलेज ए एस ई इस तरीके से पीछे, तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि किसमें आता है, लाइसोसोम कैटेगरी में आता है। जैसे डाइसैक्रिडेज, जैसे बहुत सारे एंजाइम मिलेंगे आपको। तो मेन कंसेप्ट क्या होगा, सुसाइडल बैग वाला ही है, और इसके अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। और जिसके बाद में इसके अंदर क्या होता है, अब ये भाई ये बनता कैसे है, जो लाइसोसोम होता है जो प्रोड्यूस किससे होता है, एक तरह से गोल्जी बॉडी से ही प्रोड्यूस होता है, गोल्जी बॉडी से, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया, प्रोड्यूस फ्रॉम गोल्जी बॉडी। अब इसके बाद में हम बोलेंगे ये एक तरह से कॉमन होता है एनिमल सेल में, तो ये डेफिनेटली प्रेजेंट होगा। तो common in animal cell, animal cells के अंदर ये क्या होता है, कॉमन प्रेजेंट होता है, जबकि प्लांट सेल के अंदर भी कुछ कुछ जगह प्रेजेंट होता है, but also present in plant cell.
यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, सुसाइडल बैग पूछा जाएगा आपसे। हाइड्रोलाइज, ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम प्रेजेंट किसके अंदर होता है, इसके अंदर होता है। क्लियर हो गया। इसकी पीएच भी बहुत कम होती है, पीएच टू थ्री जिस तरीके से, मतलब कि लो लो एसिडिक पीएच पे काम करता है, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोलाइटिक मतलब ब्रेक करने वाले एंजाइम प्रेजेंट होंगे। और जबकि यहाँ ये बनता किससे है, गोल्जी बॉडी से बनता है, और कॉमन किसके अंदर होता है, एनिमल सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, जबकि प्लांट सेल में भी प्रेजेंट होता है, हम बोल सकते हैं। क्लियर है। तो कॉमन की बात करें तो एनिमल सेल को टिक करना है। क्लियर हो गया। ये लाइसोसोम के बारे में कंप्लीट हो गया, जिसके बाद में हमारा एक छोटा सा टॉपिक ले लेते हैं, गोल्जी बॉडी। इसके अंदर आता है हमारा गोल्जी बॉडी। अब गोल्जी बॉडी के अंदर आप देखेंगे कि गोल्जी बॉडी, सबसे पहला जो गोल्जी बॉडी के बारे में हम बात करते हैं, इसके अंदर आपको दे, दे रखा होगा क्या, इसको, इसका जो साइंटिस्ट का नाम है कैमिलियो गोल्जी, स्पेलिंग वगैरह देखना है, ठीक है, कैमिलियो गोल्जी। क्लियर हो गया, ठीक। कैमिलियो गोल्जी नाम का साइंटिस्ट था, इसने हमारे गोल्जी बॉडी के बारे में डिस्कवर किया। ये कब किया था, 1882 में, 1882 के अंदर। अब भाई इसकी बात तो ठीक है भाई, ये एक तरह से इसका जो फंक्शन होता है पैकेजिंग ऑफ फूड मटेरियल का ये काम करता है, पैकेजिंग ऑफ फूड मटेरियल ये इसका फंक्शन होता है। गोल्जी बॉडी क्या सिंथेसिस करता है, ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन, ये सिंथे, अब पूछे ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन, तो आपको इस तरीके से ये याद रखना है इस तरीके से। और इसमें जो आपको बताना है इसके अंदर कि गोल्जी बॉडी का अब जब आप डायग्राम सा देखोगे तो उसके अंदर आपको दिखाएगा कि इस तरीके से साइड में इस तरीके से, आप डायग्राम देखना इसके अंदर इस तरीके से। अब यहाँ पे साइड में क्या होता है इस तरीके से, मतलब काफी सारे इस तरीके से होता है। तो यहाँ पे ये क्या होता है, सिस्टर्ने प्रेजेंट होती है इसके अंदर, सिस्टर्ने, जो सिस्टर्ने हमारी इसके अंदर गोल्जी बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, सिस्टर्ने एक तरह से हम बोल सकते हैं इसको फ्लूइड फील्ड कैविटी। सिस्टर्ने के अंदर हमारा प्रेजेंट होता है फ्लूइड वगैरह प्रेजेंट होता है। तो सिस्टर्ने को आप बोलोगे कि fluid filled cavity, fluid filled cavity, एकदम क्लियर। अब इस गोल्जी बॉडी को एक पॉइंट छोटा सा ध्यान रखना कि कौन-कौन एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है, ये आपको अलग से थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ कि पहले तो इसको ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम इसका कंसेप्ट क्लियर कर लो, क्योंकि ये पूछा जा सकता है आपसे कि कौन सा एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट नहीं है। पूछ लिया तो आपसे तो क्या करोगे आप, तो आपको ध्यान रखना है कि याद ये रखना है कि एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का मतलब ये होता है कि एक के बाद एक से एक से इंटरकनेक्ट होता है, मतलब समझ रहे हो ना, तो इंटरकनेक्शन होता है ऐसा कोऑर्डिनेट मैनर में इंटरकनेक्शन होता है। जैसे सबसे पहला क्या हुआ, जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैसे इसके बाद कौन कनेक्ट होता है, गोल्जी बॉडी, गोल्जी बॉडी से क्या बना हमारा, कौन सा लाइसोसोम, लाइसोसोम से फिर वेसिकल्स आता है। इस तरीके से इंटरकनेक्ट होते हैं। जैसे अब आपको याद क्या रखना है, जैसे मैंने बोल दिया कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रेटिकुलम। इसके बाद में कौन आता है? गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी के बाद में क्या आता है? गोल्जी बॉडी के बाद में क्या आता है? आपको याद रखना है क्या? लाइसोसोम। लाइसोसोम के बाद में क्या आता है? वैक्यूल्स। तो ये हमारे क्या आता है, ये सब एक तरह से एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के अंदर काउंट होता है। Endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome और वैक्यूल्स। बाकी के ध्यान रखना, माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह ये पूछेगा आपसे, नहीं होता है तो बिल्कुल टिक मार देना, नहीं होता एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट, क्योंकि ये एक तरह से कोऑर्डिनेट मैनर के अंदर अपना एक तरह से इंटरकनेक्टेड होते हैं। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा मुझे लगता है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का। तो आपको गोल्जी बॉडी किसमें, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है। अब ये भाई थोड़ा सा हम हल्का सा गोल्जी बॉडी के अंदर चलते हैं कि कैसे लाइसोसोम डेवलप हुआ, कैसे लाइसोसोम डेवलप हुआ। आपने देखा कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर होता है राइबोसोम। राइबोसोम क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस से काम करता है। तो हमारा राइबोसोम से जो कनेक्ट होता है वो कौन सा, गोल्जी बॉडी के अंदर क्या होता है कि अलग अलग फेस होते हैं। जैसे गोल्जी बॉडी जितना भी मतलब कि जैसे मान ले कुछ भी ट्रांसपोर्ट करना है, इसको क्या नाम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ट्रांसपोर्ट करना है, तो यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जैसे मुझे ई आर से ट्रांसपोर्ट करना है, कुछ भी जो भी मटेरियल, पैकेजिंग मटेरियल वगैरह जो भी ट्रांसपोर्ट करना है, तो इस तरीके से ये कनेक्ट होता है। यहाँ पे गोल्जी बॉडी का आता है सिस फेस, सिस फेस से लेती है वो और कहाँ चला जाता है, सिस फेस से ट्रांस फेस से थ्रू बाहर निकालती है, फिर किसमें भेजती है वो, लाइसोसोम में। सिस फेस को हम बोलते हैं कॉन्वेक्स फेस, कॉन्वेक्स, जबकि ट्रांस फेस कौन सा होता है हमारा, कॉनकेव। क्लियर हो गया? मतलब आपको याद क्या रखना है, मैं आपको बताता हूं कि गोल्जी बॉडी, कैमिलो गोल्जी, इसका साइंटिस्ट याद रखना है। दूसरा पैकेजिंग ऑफ फूड मटेरियल का काम है इसका, ये ग्लाइकोलिपिड ग्लाइकोप्रोटीन का सिंथेसिस करता है, और ये एक तरह से एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, फिर गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम और वैक्यूल्स, ये चारों हमारे एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट है। सब पॉइंट इसके इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ मैं, ठीक है। अब ई आर से हमारा कनेक्ट होता है सिस्पेस, सिस्पेस एंड ट्रांसपेस, जिसके बाद लाइसोसोम आ जाता है। ये दोनों एक तरह से क्या है, गोल्जी बॉडी के तो पार्ट है। इधर से इस गोल्जी बॉडी में प्रेजेंट होता है सिस्पेस और ट्रांसपेस। जो कोई भी पैकेजिंग मटेरियल जो भी ट्रांसपोर्ट होता है वो इस तरीके से होता है। क्लियर होगा, यहाँ तक पहुंचता है वो। तो मुझे लगता है एकदम गर्दा तरीके से क्लियर। और यहाँ पे सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं जो फ्लूइड फील्ड कैविटी होती है, फ्लूइड भरा होता है इसके अंदर, ये फ्लूइड कैविटी टाइप। क्लियर हो गया। तो गोल्जी बॉडी से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका डेट याद रखना है 1882, याद तो करना पड़ेगा, एग्जाम क्रैक करना क्यों, कंपटीशन बढ़ा है तो कंपटीशन बढ़ा है तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा थोड़ा भाई, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है, तो थोड़ा देखना पड़ता है, ठीक है। तो गोल्जी बॉडी हमारा कंप्लीट होगा, जिसके बाद में आता है हमने दो ही टॉपिक बताए छोटे छोटे, सेंट्रियोल और एक बता हमारा वैक्यूल्स। सेंट्रियोल सेंट्रियोल, ठीक। अब भाई सेंट्रियोल की बात करते हैं, एक बार कैमरा चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब देखो सेंट्रियोल, सेंट्रियोल एक तरह से फीचर है किसका, एनिमल सेल का। आप बोलोगे कि एक तरह से पहला पॉइंट यही पूछा जाता है कि एनिमल सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, प्लांट सेल के अंदर क्या होता है, एब्सेंट होता है। एनिमल सेल फीचर है स्पेशली, स्पेशली, ठीक। जिसके बाद सेंट्रियोल एक तरह से हमारा बोल सकता है कि सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल बॉडी जो होती है, सिलेंड्रिकल बॉडी जो होती है जो किसमें प्रेजेंट होती है, अकर इन पेयर के अंदर, जैसे इस तरीके से, ठीक, इस तरीके से फिर इससे कनेक्ट होती है, इस तरीके से, इस तरीके से सेंट्रियोल होता है। तो ये एक तरह से सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होती है, जबकि पेयर के अंदर अरेंज होती है, पेयर के अंदर, ठीक। और एनिमल सेल का फीचर है ये, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जो प्लांट सेल के अंदर क्या होता है, एब्सेंट होता है सेंट्रियोल। जिसके बाद सेंट्रियोल का काम होता है स्पिंडल एपरेटस का फॉर्मेशन, ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, बेहतरीन। स्पिंडल एपरेटस का फॉर्मेशन, एपरेटस फॉर्मेशन कब, जब हमारा सेल डिवीजन चल रहा होता है उस टाइम क्या होता है स्पिंडल एपरेटस का। जैसे आपने अब हम पढ़ेंगे माइटोसिस के अंदर जब, तो मैं आपको बताऊंगा सेल डिवीजन जब हम पढ़ेंगे ना उसके अंदर आपको समझ में आएगा। तो स्पिंडल एपरेटस का फॉर्मेशन क्लियर हो गया। तो स्पिंडल एपरेटस का फॉर्मेशन किसमें होता है, सेंट्रियोल के अंदर होता है। जिसके बाद आता है हमारा भाई स्पिंडल एपरेटस हो गया, जिसके बाद में यही क्वेश्चन आपके इसमें पूछे जाएंगे आपसे। अब ऐसे पूछ लिया कि centriole spindle fibre, spindle fibre वगैरह फॉर्मेशन, तो आप समझ जाएंगे कि सेंट्रियोल का काम आ गया। क्लियर हो गया, बिल्कुल मुझे लगता है क्लियर हो गया होगा एनिमल सेल का पिक्चर है। इसके बाद जो हमारा सेंट्रियोल के बाद में हमारा जो टॉपिक आता है वो आता है लास्ट टॉपिक, छोटा सा वैक्यूल। अब वैक्यूल में भी क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, इसका लास्ट टॉपिक है वैक्यूल्स के अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि इसकी जो वैक्यूल की जो मेम्ब्रेन होती है, मेम्ब्रेन वो कौन सी होती है, टोनोप्लास्ट होती है। तो वैक्यूल मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन और वैक्यूल आपके बोलोगे टोनोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट, ठीक है भाई। वैक्यूल की मेम्ब्रेन आपने बता दी टोनो, टोनोप्लास्ट। अब वैक्यूल्स के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है, आप बोलोगे कि सेल शेप नंबर वन, और जिसके बाद इसके अंदर प्रेजेंट होता है साइटोप्लाज्म। अब वैक्यूल के अंदर सेल शेप का, भाई सेल की शेप होगी, अब इसके अंदर इस तरह से समझो सेल शेप प्रेजेंट होता है, इसके अंदर साइटोप्लाज्म। अब साइटोप्लाज्म कितना होता है, ये 90% के समथिंग तो साइटोप्लाज्म ही होता है हमारा, किसके अंदर 90% हमारा किसके अंदर होता है, वैक्यूल्स के अंदर साइटोप्लाज्म कितना होता है, 90% होता है। तो आपको एकदम बेहतरीन तरीके से याद रखना है। और इसकी साइज अलग अलग हो सकती है, वेरिएबल साइज का हो सकता है, जैसे अमीबा के अंदर अलग होगा, अमीबा के अंदर फूड वैक्यूल होगा, इस तरीके से आपको थोड़ा ना, तो वेरिएबल साइज जैसे मैं लिख दिया अमीबा, अमीबा के अंदर कैसा होगा, फूड वैक्यूल प्रेजेंट होगा, फूड वैक्यूल्स, जैसे फूड वैक्यूल, फूड वैक्यूल किस पर प्रेजेंट होगा, हमारा अमीबा के अंदर, इस तरीके से। तो इनकी वेरिएबल साइज होगी। तो यहाँ तक मुझे लगता है क्लियर हो गया। तो हमारा आज का टॉपिक यहाँ तक एंड। सेशन कैसा लगा बताना और कमेंट करना जरूर कि आपको ये सेशन देखकर कि कैसा लगा, कि किस तरीके से आपको मैंने एकदम टू द पॉइंट जो एग्जाम में डायरेक्ट ओरिएंटेड जो क्वेश्चन होते हैं वो मिलते हैं, और TELEGRAM Link आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, ठीक। तो यहाँ तक एकदम क्लियर रखना, ठीक। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Okay bye.